बी पार्ट फ़र्स्ट के विद्यार्थियों, जबकि पिछले टॉपिक में हमने कंटूर्स के डेफिनेशन और उसकी करैक्टरिस्टिक्स या विशेषताओं की बात की थी, आज उसी क्रम में समुच्चय रेखाओं से आधारित या समुच्चय रेखाओं से निर्मित स्थलाकृतियों की बात करेंगे। उसमें सबसे पहले हम Concave Slope और फिर उसके बाद कॉन convex Slope की बात करेंगे या उनको बनाएँगे। ये एग्ज़ाम में जो प्रैक्टिकल का जो पार्ट है, इसमें समुच्चय रेखाओं से आधारित स्थलाकृतियाँ पूछ लेते हैं। तो Concave Slope किस प्रकार से बनता है, उसकी प्रक्रिया में सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें एक ब्लॉक बनाना है पूरा पूरा, और ये जो ब्लॉक है इस तरह से ब्लॉक बनाना है और उस ब्लॉक में क्रॉस लाइन समुच्चय रेखाएँ दिखानी है, क्योंकि जो हम टॉप लेवल हैं, जो जो हमारी हिल है, हमारे माउंटेन्स है, उसको क्रॉस कर काटते हैं और उसके आधार पर जो उसकी समुच्चय रेखाएँ निकलती हैं उसके आधार पर हम इसको बनाते हैं। तो ये मान के चलते हैं कि Concave जो स्लोप में जो समुच्चय रेखाएँ हैं प्रारंभ में पास पास होती हैं, इस तरह से समुच्चय रेखाएँ पास पास होंगी, समुच्चय रेखाएँ पास पास होती हैं और उसके बाद धीरे धीरे ये समुच्चय रेखाएँ दूर दूर होती हुई चली जाती हैं। ये समुच्चय रेखाएँ इस प्रकार से दूर दूर होंगी। अब इनको हमने एक ए बी लाइन से क्रॉस करना है। ये ए बी लाइन है, इससे हमने इसको क्रॉस कर दिया और इसके आधार पर एक प्लेन पेपर पे लेके बराबर जो डिस्टेंस के आधार पर इनको टुकड़ों को अलग-अलग बांटेंगे। जैसे एक एक सेंटीमीटर के हैं तो ये 100 मीटर की यदि 100 मीटर की है, ये 200 मीटर, ये 300, ये 400, ये 500 और ये अंतिम वाली ये 600 मीटर की समुच्चय रेखा है, ये हम मान के चलते हैं। तो इधर भी हमारी 600 मीटर की रेखाएँ, इधर से 600 मीटर की रेखाएँ के आधार पर तीन रेखाएँ खींचनी हैं, एक 600 मीटर और एक, एक 600 मीटर की। तो ये बराबर डिस्टेंस पेपर की जो दूरी कम है इसलिए इसमें नहीं आ पा रहा, लेकिन फिर भी प्रयास कर रहे हैं कि छः, छः सौ सेंटीमीटर की रेखाएँ आपको खींचनी है। फिर से देखो इसको, ये एक ये स्केल हमने बनाया, ये छोटी छोटी समुच्चय रेखाएँ पहले पास पास थी, और उसके बाद में दूर दूर होती चली गई। ये इस तरह से दूर दूर होंगी तो ये हमारी बड़ा कैपिटल बनाना है, ये ए बी क्रॉस लाइन है। इस ए बी क्रॉस लाइन से हम समोच्च रेखाएँ बनाएँगे तो ये जो दूरियाँ हैं एक एक सेंटीमीटर की या डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर जो भी है बराबर दूरी होनी चाहिए। एक सेंटीमीटर, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक नीचे, क्योंकि ये है, ये हमेशा ध्यान रखना है कि इन लाइन को क्रॉस नहीं करना है। ये ये सौ मीटर की, ये दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच, छः सौ, तो ये ऊपर वाली सौ मीटर की रेखा हो गई है, ये सौ मीटर हो गई, फिर ये दो सौ मीटर, ये तीन सौ मीटर, ये चार सौ मीटर, ये पाँच सौ मीटर और ये अंतिम छः सौ मीटर है। तो इसके बाद में समोच्च रेखाओं की जो हमने क्रॉस ए बी लाइन किया है, वहाँ से सौ मीटर की दूरी को हमें इस तरह से क्रॉस करना है, एकदम इस तरह से क्रॉस करना है, मतलब सौ मीटर का उधर से और सौ मीटर इधर दोनों को आपस में मिलाना है। इसी तरह ये दो सौ मीटर की है, इस दो सौ मीटर को दो सौ मीटर से मिलाना है स्केल से, मतलब डैश डैश करते हुए तीन सौ मीटर को तीन सौ मीटर से डैश डैश से मिलाना है और चार सौ मीटर को चार सौ मीटर से डैश डैश से मिल रहा है, पाँच सौ को पाँच सौ मीटर से डैश डैश से मिलाना है और छः सौ को छः सौ से डैश डैश मिलाना है। तो ये जब बराबर दूरी होंगी, डिस्टेंस यहाँ हम थोड़ा कम है तो ये बराबर दूरी होंगी, तो ये जो ग्राफ बनेगा आपका, ये इस तरह से ये Concave करता हुआ ग्राफ बनेगा। ये वाला, ये इसका मतलब यह है कि हमारी जो हथेली है उसमें एक तरफ को भार है यदि इस हथेली को, और दूसरी तरफ हमारा इसमें गड्ढा है, तो गड्ढे वाला जो भाग है वो हमारा Concave Slope होगा। तो समोच्च रेखाओं किसमें विशेषताओं की जब ये बात करते हैं कि Concave Slope की समोच्च रेखाएँ किस प्रकार की होती हैं, ये वाइवा में पूछ सकते हैं। तो ये जो समोच्च रेखाएँ हैं पहले पास पास में होती हैं, उसके बाद दूर दूर होती हुई चली जाती हैं, तो उससे हमारा Concave Slope बनता है। और जो स्लोप्स हमने पहले भी करवाए हैं उसमें सम ढाल है, विषम ढाल है, असमान ढाल है और टेरिस स्लोप है। इस प्रकार के जो ढालों को हमने किया, उसी ढालों के क्रम में आज हमने Concave Slope और convex Slope करवाने जा रहे हैं। तो इस प्रक्रिया के अंदर आपको ये एग्जाम में ये सवाल आएगा। ये सवाल इस प्रकार से आता है कि समोच्च रेखाओं की सहायता से किन्हीं दो स्थलाकृतियों को बनाएँ। Concave Slope हो सकता है, convex Slope हो सकता है, कॉनिकल हिल हो सकता है, प्लेटू हो सकता है। तो चार में से तीन, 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 तीन में से दो भी पूछ सकते हैं, चार में से भी दो पूछ सकते हैं। तो इसके आधार पर आपको ये Concave Slope बनाना है।
Thank you. Next है Convex Slope. Convex Slope की भी समोच्च रेखाएं हैं, या एग्जाम में जो है इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि आपको Concave और convex Slope की समोच्च रेखाएं बना के बताओ। तो अब convex Slope बनाते हैं। Convex Slope, convex Slope में पहले हमारा वो चार्ट बनाना है, इस तरह से पूरा एक ब्लॉक बनाना है। और ये जो ब्लॉक है उसमें convex Slope में इसका जस्ट अपोजिट है concave Slope का। इसमें समोच्च रेखाएं पहले दूर दूर होती हैं, समोच्च रेखाएं दूर हैं और उसके बाद में धीरे धीरे पास होती हुई चली जाती हैं। ये देखो, ये समोच्च रेखाएं बिल्कुल पास होती हुई चली गई हैं। इसको भी वही ए बी लाइन से हमें क्रॉस करना है। ये ए बी लाइन है, इसका मतलब कि जो पहाड़ी क्षेत्र है उसको हमने वहाँ से काट के इसको बनाया है, तो उसके आधार पर समोच्च रेखाओं की, तो समोच्च रेखाओं की जो परिभाषा मैंने बताई थी कि समुद्र तल से समान ऊंचाई वाले स्थानों को सी लेवल इसका बेस मानते हैं, ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को समोच्च रेखाएं कहते हैं। इसमें भी ती-, तीन तीन जो एक एक सेंटीमीटर या डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर आप बनाएंगे इसकी फाइनल शीट, तो इसमें एक एक सेंटीमीटर की दूरी रखेंगे। यदि दूरी बराबर रखेंगे तो इसका डायग्राम जो है वो स्लोप अच्छा आएगा। एक सेंटीमीटर, दो, तीन, चार और ये, ये सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच, छः सौ, सात सौ तक अब जैसे लिया है तो ये सौ मीटर की दूरी हो गई। ये, ये सात सौ मीटर है, तो यहाँ भी आपको सौ, सौ मीटर, दो सौ मीटर, तीन सौ मीटर, चार सौ मीटर, पाँच सौ मीटर आगे तक ले सकते हैं, पाँच सौ, छः सौ, पाँच सौ, छः सौ और सात सौ मीटर इस तरह से लेंगे। लेकिन ये दूरी जब हम ये सौ मीटर की दूरी ये है, ये सौ मीटर की दूरी है, इस सौ मीटर की दूरी सौ मीटर स्केल की सहायता से क्रॉस करेंगे, दो सौ मीटर की दूरी को दो सौ मीटर से क्रॉस करेंगे और तीन सौ मीटर की दूरी को तीन सौ मीटर से, चार सौ दूरी को चार सौ मीटर से, मतलब ये नहीं कि ये, ये सौ मीटर की दूरी हो और वो चार सौ मीटर की दूरी है, अलग अलग हो जाएं, इस तरह से आपको नहीं करना है। और पाँच सौ मीटर को पाँच सौ करना है, छः सौ मीटर को छः सौ, सात सौ। तो जब इसको बनाएंगे तो ये वाला जो ये उभरा हुआ भाग आएगा बिल्कुल प्लेन आएगा और इस प्लेन भाग को इससे इस तरह से ब्लैक करना है। तो ये वाला पार्ट है और ऊपर आपको यहाँ इसमें लिखना है कि concave Slope और concave Slope। तो इसके अंदर आपको यहाँ लिखना है कॉन्वेक्स, यहाँ लिखेंगे कॉन्वेक्स, convex Slope, और कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे। उसके नीचे हमारे ये ब्लॉक बनाएंगे और इस ब्लॉक के अंदर अभी जो हमने आपको बताया है उस प्रकार की समुच्चय रेखाएं बनानी हैं। तो इस इन समुच्चय रेखाओं को जब आपने दिखाया है कि ये सबसे पहले पहले दूर दूर होती हैं, फिर ये पास पास होने से चली जाती हैं, तो एग्जाम में जब वाइवा वाइवा एग्जामिनर पूछता है तो उसमें आपको ये बताना है कि convex Slope एक उभरा हुआ भाग होता है और उसमें पहले समुच्चय रेखाएं दूर दूर होती हैं और उसके बाद धीरे धीरे ये समुच्चय रेखाएं पास पास होती हुई चली जाती हैं, जबकि concave Slope में समुच्चय रेखाएं पहले पास पास होती हैं, उसके बाद दूर दूर होती हुई चली जाती हैं। ये दोनों का अंतर है, एक में उभार होता है, एक में गड्ढानुमा होता है। तो इन दोनों समुच्चय रेखाओं के आधार पर आपको जो प्रैक्टिकल की जो सीट है, वाइट सीट है Geography प्रैक्टिकल की, उसमें ये तैयार करना है। तो अब तक हमारे स्केल्स कंप्लीट हो गए हैं, तीनों स्केल, सिंपल स्केल की सीट, प्लेन स्केल और डायगोनल स्केल हो गए हैं, डेफिनेशंस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए हैं और उसके साथ हमने अन्य स्लोप और आज ये अंतिम जो concave और convex Slope करवा दिए हैं। तो इस प्रकार से आपको ये सीट तैयार कर लेने हैं। नेक्स्ट टाइम हम इसी क्रम में हम अलग अलग स्थलाकृति में हो सकता है एस्कार्पमेंट और वाटरफॉल्स की बात करें या वी शेप्ड और वी यू शेप्ड वैली की बात करें, तो इस आधार पर आपको ये तैयार करना है। धन्यवाद।